निवारण समिति की बैठक हुई, जिसकी अध्यक्षता सीएम नायब सिंह सैनी ने की। दरअसल इस बैठक में उन्नीस शिकायतों का मौके पर ही निस्तारण कर दिया गया। वहीं एक शिकायत पेंडिंग भी है। इस मौके पर सीएम नायब सिंह सैनी ने नगर निगम के अधिकारियों को सात दिन का अल्टीमेटम दिया। गुरुग्राम में पूरी तरह से साफ सफाई की व्यवस्था हो, दुरुस्त रखा जाए, इसका अल्टीमेटम दिया गया। सात दिन बाद खुद मुख्यमंत्री साफ सफाई व्यवस्था का जायजा लेने के लिए आएंगे। सीएम ने बारिश के पानी की निकासी की व्यवस्था को दुरुस्त करने के भी आदेश अधिकारियों को जारी किए। इस मौके पर सीएम सैनी ने कांग्रेस पर भी जमकर निशाना साधा।
जो ग्रीवांस की ये बैठक थी, इसमें कुल बीस शिकायतें कुल बीस शिकायतें आई हैं और जिन शिकायतों में से सुनकर के उन्नीस का समाधान किया गया है और एक शिकायत जो लंबित रखी है उसके लिए भी उपायुक्त महोदय के नेतृत्व में एक कमेटी बनाई गई है, उसका भी समाधान शीघ्र करके वो बता दिया जाएगा। जब ये भारत जोड़ो यात्रा लेकर के राहुल हरियाणा में गया था, खड़गे साहब ने ही कहा था मंच के ऊपर खड़ा होकर के कि भाई मोदी तो हर साल एक करोड़ नौकरी की बात कर रहा है। वो हरियाणा के लोगों को पूछ रहा था, खड़गे ने पूछा था, हमने नहीं पूछा था, मंच के ऊपर से पूछा था लोगों से, ये पूछा था भी आपके यहाँ कितनी नौकरी मिली है। तो मेरे ख्याल से वहां जो कांग्रेस की रैली में लोग आए हुए थे उन्होंने ही कहा कि भाई नौकरी मिली, हाथ खड़े कर का। फिर खड़गे साहब का क्या था रिएक्शन कि आप तो लड़ाकू हैं, आपको मिल गई होगी, कहा। ये रिएक्शन था उसका। अरे तू बोल क्या रहा है, तू एक पार्टी का बड़ा सीनियर लीडर है, आपने बोलना भी ठीक चाहिए। ये लोगों को गुमराह करने की बात नहीं करनी चाहिए। इसके ऊपर जो ये लोग बोलते हैं झूठ परोस रहे हैं, ये सवेर से लेकर के ये झूठ का एक गठबंधन है, ये झूठ का टोला है और सुबह उठते हैं शाम तक झूठ ही परोसते रहते हैं, बोलते रहते हैं। लोग विश्वास करना इनके झूठ के ऊपर बंद कर गए, इनके ऊपर विश्वास नहीं रहा, क्योंकि झूठ एक बार बोलता है। अब इन्होंने बोल दिया घर घर में जाके कि भाई फार्म भर दिए, चार तारीख को जो ही रिजल्ट आएगा साढ़े आठ हजार रुपए खटाखट खटाखट खाते में आ जाएंगे। ये वो कहीं और देख रहे हैं भाई आए तो नहीं तक है, आए अभी तक आए नहीं ना। फिर लोगों का विश्वास उठ गया इनके ऊपर से।
आज की आज की।